Hello Students, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आकन पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी आगया आने वाली वीडियो जल्द जल्द मिल सकें Hello Students, मैं अरिहंत जैन, मैं आप सभी लोगों का सवयत करता हूँ अपने YouTube चैनल जैन नोलिज हपप, where you can enhance your knowledge Friends, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ, Class 9 का Chapter 1, Number System की Exercise 1.3 दोस्तों, इससे पहली वैली वीडियो में हमारे कुछ Questions रह गए थे, जो हमने इस वीडियो में cover किये हैं, तो चलिए, शुरू करते हैं Last exercise में हमने Question No.4 तक किया था, आज हम करेंगे Question No.5, तो चलिए, शुरू करते हैं Question No.5 में आपको दिया है, 1 by 17 के दसमलव परसारण में आवरती खंड में अधिकतम कितने अंक हो सकते हैं, अपने उत्तर की पुस्टी के लिए विभाजन किरिया कीजिए, देखिए, कैसे करेंगे सबसे पहले आपको दिया है Question No.5, 1 by 17 को आपको विभाजन करना है, देखिए, आप जब 1 को विभाजित करेंगे, भाग देंगे, तो क्या चलेगा? नहीं चलेगा न, तो आपने क्या लिया? आपने Point लगा दी, क्या लगा दिया? एक Point के कारेंगे, यहाप एक Zero लगा दी, 10 हो गया, लेकिन अब भी नहीं चल रहा, तो आपने एक Zero अपने पास से और लगा दी, ठीक है? तो 100 हो गया, अब चलाईए, 17, 17 का पहड़ा चलाईए, इस पर कितने बचलेगा? 17, 15, 85, ठीक है? कितना बचलेगा है यहापे? एक Zero लगा दी अपने पास से, एक Zero हो गया, तो चलाईए, 17, 18, 136, कितना बचलेगा है यहापे? 10 में सिसका है, 4, 4 में सिरीगा है, 1, 140 बचलेगा, 14 हो गया, आपने एक Zero लगा दी, तो 140 हो गया, फिर 17, 8 चलाओ, 136, तो 10, 10 में चलागे, 10 में चलागे, 4 बचलेगे, ठीक है आपने Zero लगा दी अपने पास से, फिर क्या चलाओ गया आप इस पर, 17 दुनी, 34, ठीक है, कितना बचलेगा है अब, 6 बचलेगा, आपने Zero लगा दी अपने पास से, 60 हो गया, 17, 31, ठीक है, कितना बचलेगा, 9 बचलेगा, आपने Zero लगा दी अपने पास से, फिर चला दो, 17, पंजे 85, कित्ता बचा, फिर 5 बच गया, आपने 0 लगा दे अपने पास से, फिक्ष चलाओगे, 17 दुनी, 24, कित्ता बचा, 14 बच गया, ठीक है, नहीं, सोरी, 16 बच गया, 16 बच गया, आपने 0 लगा दे अपने पास से, 17 निम्म, 153, कित्ता बचा है आपने, 7 बच गया, आपने पने पास से, 17 बच गया, आपने फिर 0 लगा दे अपने पास से, 17 बच गया, 17 कम 17, कित्ना बच गया फिल, यह आपका बच गया, 13 बच गया, आपने फिर 0 लगा दे अपने पास से, आपको यह तब तक करना है, जब तक नंबर का repetition नहीं हो जाता, ठीक है, तो 130 हो गया, फिर चलाईए आप, 17 सत्य, 11, कित्ना बच गया, आपका बच गया, आपका बच ग जिल लगा है, फिल डगा हो फिल दे पास्टा गया, फिल लगा दिया, यह तर चलाईए, 202, कित्ना बच गया, फिर आपने जिल लगा दिया, जिल लगा दे, फिल द्ब चलाईए, नहीं, 17 सत्य चल जाएगा, 17 सत्य 119, ठीक है, फिर आगया कितना, फिर आपको एक बच गया, अब आपको यहापे एक बच गया, अब आप फिर 0 लगाओगे, फिर 0 लगाओगे, कहने का मतलब है, आपने यहापे 0 फिल लगाई, तो same repetition start हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से आग अफिर यहाँ से start हो जाएगी, तो आप क्या करोगे, बस आपकी यहाँ तक, जब दुबारा repeat हो रही है, तो आप इनके उपर बार लगादोगे, तो इसको बोल देंगे, हमारी सत्रा का विभाजन, देखे कितना अंग होगे इसमें, तो आप क्या बोलेंगे, कि सत्रा के विभाजन में सोला अंग है, आप से यही पुछा गया था, कि अधिक्तम कितने अंग हो सकते हैं, तो आप इलखेंगे, अधिक्तम सोला अंग हो सकते हैं, चलिए, आपका question खत्म होता है, आप करते है, question number 6, question number 6 में आपको दिया है, P by Q, Q not equal to 0, के रूप में परिमे संख्याओं के अनेक उधारन लीजिए, जहां P और Q पुणांक हैं, जिनका एक ते अत्रिक्त, अन्य कोई उभेनिस्ट गुननखंड नहीं है, जिनका शांत, दसमलव, निरुपन है, क्या आप यह अनुमाल लगा स लगते हैं, कि P को कौन सा गुण अवश्य संतूस्ट करना चाहिए, देखिए, कैसे करेंगे, आपको बोला है कि आपको जो उभेनिस्ट है, जो कोमन संख्या है, वो क्या होनी चीए, एक होनी चीए, अगर मैं लिख दूँ 5 by 2, मैं लिख दूँ 5 by 2, तो यहां पर कोमन क्य है मेरा, एक है न, क्योंकि ना तो दो के पाड़े में 5 आता है, नहीं 5 के पाड़े में 2 आता है, अगर मैं लिख दूँ 17 by 5, ना तो 17 के पाड़े में 5 आता है, नहीं 5 के पाड़े में 17 आता है, तो मेरा यहां पर क्या है, उभेनिस्ट, मतलब की कोमन, उभेनिस्ट का मतलब करूँगा इनसे तो क्या हो सकती है ये चीजे शांत हो सकती है तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि अगर हम हर में अगर हम हर में दो रख दें या फिर पांच रख दें या फिर दोनों में से कोई एक रख दें दो रख दें पांच रख दें या दोनों में से कोई भी एक रख द हरो में उनके हरो के भाज्य गुननखंड में दो या पांच अत्फ़त दोनों लिए दो या पांच हो या दोनों अत्फ़त दोनों होते हैं भाज्य गुननखंड में दो या पांच अत्फ़त दोनों होते हैं ठीक है चलिए कोशियर नुम्बर सेवन करते हैं कोशियर नुम्बर सेवन में आपको दिया है तीन ऐसी संख्याओं के उधारन दीजिए जिनका दसमलव परसार एशांत अनावर्ती हो जो एशांत भी हो और अनावर्ती अनावर्ती का मतलब क्या होता है जो चीज बार बार नहीं आ रही हो तो देखी कैसे करेंगे मैं लिख स यहां पर कोई भी चीज अगर 123 है तो 123 दुबारा एक साथ नहीं आ रहे ठीक है तो मेरी एक परीमस संख्या हो गई एशांत वाली मैं लिख सकता हूं इसको यहां पर 23189125468100 मैं कुछ भी लिख सकता हूं मेरी मर्जी है क्योंकि मैंको लिखना है कोई भी एशांत संख्या मैं को क्या लिखना है कोई भी एशांत संख्या जिसकी कोई भी अनावर्ती नहीं हो रही हो तो मेरी तीन आंसर इसे तीन संख्या है पूछी दी तो मेरी पहली संख्या ही होगी दूसरी होगी तीसरी होगी आप ऐसी ही कुछ भी लिख सकते हैं आपकी यह दुबारा ठीसी संख्या का repetition नहीं होना चाहिए, जैसे यहाँ पर 1,2,1,2 दुबारा आ रहा है, कहीं बारा रहा है तो ऐसे कोई repetition नहीं होना चाहिए ठीक है, चलिए, question number 8 करते है question number 8 में आपको दिया है परीम संख्या हो, 5 पेटे 7 कैसे करेंगे, देखिए, point लगाया मैंने 50 हो गया, 7,7,49 एक बच गया, मैं जीव लगाई, साथी कम साथ, तीन बच गया, जीव लगादी, साथ चुक 28, ठीक है, दो बच गया आपे, फीजिव लगादी, साथ दुनी 24, कितना बच गया है याफे, 46 बच गया, जीव लगादी, سाथ, 8, 56 एक बच गया, जीव लगादी, साथ भूढ़े कम साथ, आपने याफि देखा, कि पांच के बाद, पांच के बाद दोबारह फिर 7 आगया, फिर 1 आगया, फिर 4 आयगा, फिर 2 आयगा, फिर 8 आयगा फिर 5 आयगा, तो मैं कर सकता हूँ na मैं लिख सकता हूँ, 0.714285 के उपर बार लगा दूं क्योंकि बार-बार संख्यागी, repeat होने वाली हैं आगे तो मैंने क्या कर दिया, कि 0.714285 के उपर कैं लगा दिया बार लगा दिया, तो यहां से मैं को पता लग गया कि 5 by 7 की जो value है वो कितनी है, 0.714285 अब मैं करूँगा 9 by 11 की 9 by 11 की 9 by 11 की मैं करूँगा देखिए 9 by 9, 1 पच गया, आपने 0 लगा दिया 9 by 9 sorry 9 by 11 की तरण ली थी न आपको दिया है 9 by 11 तो कैसे करेंगे, तो 9 by 11 आपने point लगा जीरो 90 हो गया, तो 11,88 दो बच गया आपने फिर जो लगा दिया 11 कम 11 ठीक है, कितना बच गया, 9 बच गया फिर आपने जो लगा दिया 11,88 फिर 2 बच गया, आपने देखा कि बार बार point 81 के बाद दुबारा फिर 8 आगया, फिर 1 आएगा तो हमने का करेंगे, हम कर सकते है न, उसको point 81 के उपर बार लगा सकते है जब बार बार 81 के बार फिर 81 आगया, तो हम का करेंगे point 81 के उपर बार लगा सकते है, ठीक है तो चलिए यहां से आपके value मिल गई 5 by 7 के value मिल गई, 0.714285 और 9 by 11 के value मिल गई आपको 0.81 ठीक है, अब आप से पूछा है कि इसके बीच 3 भिन-भिन संख्याई याद करनी है 3 भिन-भिन संख्याई तो क्या करेंगे, आप इनके बीच में कोई भी संख्याई लग सकते हैं, जैसे देखो जो 3 भिन-भिन-भिन संख्याई वो क्या होंगी आप कर सकते हैं न, मैं लिख सकते हूं 0.712812 लिख सकता हूं मैं ऐसा कुछी भी लिख सकते हैं आप इनके बीच में होने चीए, बस digit मैं लिख सकते हूं 802124 आप कोई भी डिजिट लिख सकते हैं लेकिन क्या होनी चीए, सब डिजिट इन दोनों के बीच में, जैसे मैं लिखूं 3 और 8 की बीच में कोई संख्याई लिखूं तो क्या लिखूंगा मैं, 4 लिखूंगा 4.5 लिख सकता हूं, 5 लिख सकता हूं 6 लिखता हूँ, 7 लिख सकता हूँ 7.5 लिख सकता हूँ तो ऐसे ही हम इनकी बिच में संख्या लिख रहे हैं ठीक है, मैं लिख सकता हूँ आपका 7, 2, 8 1, 2, 1 ठीक है, तो आपकी 3 संख्या ही होगी चलिए, आपका आखरी question है question number 9 में आपसे बोला है, निमनी संख्याओं को परिमे, एपरिमे वर्गी करत करो, आपको दिया है 1st दिया है आपको 23, आपको बताने कि 23 एक परिमे है कि एपरिमे संख्या है 1st दिया है 23, 2nd आपको दिया है, root 225, 3rd आपको दिया है, 0.3796 4th आपको दिया है, 748 8, 4, 7, 8 और 5 आपको दिया है 1.10 1.00 1.000 1.440 1.00 अब आप से पुछा कि कौन परीमे है और कौन एपरीमे है देखे, मैंने आपको बताया था परीमे संक्या क्या होती है जिनके नीचे हम एक लिख सकते हूँ परीमे संक्या है आपने देखा कि इसके ओपर रूट है मैं इसको कर सकता हूँ 15 into 15 मैं 225 को कर सकता हूँ 15 into 15 225 आजाएगा हमें पता है कि रूट के अंदर जो चीजें एक जासी होती है उनमें से एक चीज भारा जाती है तो दोनों 15 थे एक भारा आगया तो हमने देखा 15 क्या है एक परीमे संक्या है तो इसलिए रूट 25 भी क्या है एक परीमे संक्या है हमने देखा अगर कोई दसमलव शांत हो जा रहा है क्या हो जा रहा है शांत हमने देखा 3796 के बाद कोई भी digit आगे नहीं जा रही है तो ये शांत दसमलव है तो इसलिए ये भी क्या है एक परी में संख्या है ठीक है हमने देखा कि 748478 हम इसको लिख सकते हैं न 4.784 क्योंकि बार-बार ये रिपीट हो रहा है 478478 बार-बार रिपीट हो रहा है 478478 तो मैं कर सकता हूँ कि 478 के उपर बार लगा दूँ तो बस अब ये बार लग गया तो ये क्या हो गया एशांत आवर्ती बन गई ये ये क्या बन गया एशांत आवर्ती बन गई और एशांत आवर्ती भी क्या होगी मेरी एक परी में संख्या होगी ठीक है और दूसरी बात है ये बार-बार आगे चला जा रहा है और कोई भी चीज बार-बार आने रही है तो इसको बोलेंगे हम ए परीमे संख्या क्या बोलेंगे ए परीमे संख्या तो चले दोस्तो आज आपकी यहाँ पर exercise 1.3 खतम होती है और मैं आप से गुजारिश करूँगा कि आप मेरे चैनल को subscribe करें, share करें और like करें और comment करें अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो